मुरेना जिले में हर्श फायर का सिलसिला थम भी नहीं रहा हर्श फायर के दौरान ग्रामिंग यूवक की मौत हो गई मामला बीती राग का है जिंडोली गाउं में आयोजित शादी समारोह में ताबर तोड हर्श फायर हुए 28 वर्श मुनेश बगहल को गोली लग गई अंबहा अस्पताल में प्रात्मिक चुकितसा के बाल उसे मुरेना लाकर गौलेर ले जाए गया यूवक की रास्ते में ही मोत हो गई सुचना मिलते ही अंबहा पुलिस मौके पर पहुची आज सुबह अंबहा चुकितसाले में प्रात्मिक के बाद शव परिजिनों को सौब दिया गया पुलिस ने मर्ग कायम किया और मामली की जांच शुडू कर दी है मनीश को किसकी गोली लगी किस हतियार से गोली लगी इसकी जांच पुलिस अभी कर रही है पता दे हाल ही में दो दिन पहले दिमनी थानश शेत्र के मिरगान गाव में भी हर्ष फायर हुए थे अरोपी के बारे में अभी परिवाजन द्वारा नहीं बताया गया है यह साधी के कारिकरम था उनके इधर पर बराद आई थी बामौर से उसी मार्च पार के दवरान घटना गड़त हुई है परिवाजन नहीं कहना है कि हमें जान काई नहीं किसने बेरी चलाए उसके बारे में उनकी नतक का वाही है उसकी तरफ सरी अपराद बंजिवत कर लिए गया है उसकी विश्चान की जा रही है गड़ना काउगी है यह कल दिना रात करीब साड़े दस वज़े की रता है गया भी जान के लिए Hiç है ब़्यव कर दाया बंजिवत कर दाव है we wings